हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope you all are doing well. तो आज हम पढ़ेंगे सेफ्टी के बारे में, राइट? अब सेफ्टी इतनी इंपॉर्टेंट है, अपने आप को सेफ रखना। सबसे पहले आप देखो, आपको खेलना है, आपको कुछ खाना है, आपको कुछ भी करना है, सबसे पहले अपने आप को सेफ रखोगे, है ना, अपनी बॉडी को सेफ रखोगे तभी तो आगे कुछ भी कर पाओगे। तो इसीलिए क्या है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट? सेफ्टी सबसे पहले। That is why we have seen that safety first. बोलते हैं ना लोग Safety First हर चीज़ में। तो इस चैप्टर में आज हम पढ़ेंगे कि कैसे हम अपने आप को सेफ रख सकते हैं। जब भी हम कहाँ होते हैं, हम अपने घर में होते हैं, हम बाहर जाते हैं तो रोड पे जाते हैं, सेफ्टी ऑन रोड। देन आप स्कूल जाते होगे तो आप स्कूल बस यूज़ करते होगे, राइट, या फिर कार यूज़ करते होगे, तो सेफ्टी इन बस, कैसे आप अपने आपको बस में भी सेफ रखो। देन कम्स टू स्कूल। अब आप स्कूल आ गए तो स्कूल में कैसे सेफ रखोगे। अब आपने और क्या जानने हैं, सेफ्टी रूल्स। ऐसे कौन से रूल्स हैं जो सबको हमें फॉलो करने चाहिए। और साथ ही साथ we also get to know about the first aid. What is first aid, right? So अब देखिए हमें पहले सेफ्टी की नीड ही क्यों है, ठीक है, हमने क्यों रूल्स बनाए, हमें क्यों रूल्स की ज़रूरत पड़ रही है। An accident can happen anywhere, it is mainly cause due to our carelessness. If we are careful and follow safety rules we can avoid these accidents. तो देखो अब क्या होता है, कहीं भी हम जा रहे हैं, वैसे तो हम क्या, मम्मी क्या हमें बोलते हैं, पेरेंट्स क्या बोलते हैं कि ध्यान से जाओ, देख के जाओ, ठीक है, तो ताकि हम कोई भी अनहोनी, कोई भी एक्सीडेंट से बच सकें। बट फिर भी लेट्स से अगर आप किसी रीज़न से आपका एक्सीडेंट होता है तो किसकी रीज़न की वजह से है कि हम केयरलेस थे, ठीक है, हम केयरलेस थे, हम, हम कभी ऐसा नहीं होगा कि सामने वाला या उसकी वजह से ये हुआ, उसकी गलती की वजह से ये हुआ, उसने नहीं देखा, राइट, ऐसा नहीं होता कभी भी। इट इज़ ओनली बिकॉज कि हम उस टाइम केयरलेस थे, हमने नहीं देखा, राइट। इसीलिए इंपॉर्टेंट क्या है, सेफ्टी रूल्स। अब रूल्स ऐसी चीज़ हैं जो हमारे दिमाग में हमेशा क्या स्ट्राइक करती है कि अच्छा ये रूल है तो हम इसको फॉलो करते हैं, ठीक है। तो इसीलिए क्या सेफ्टी के लिए रूल्स बनाए गए हैं ताकि हम एक्सीडेंट्स को अवॉइड कर सकें। So let us know some safety rules at different places. What are they? So safety at home, do not open the door और टॉक टू स्ट्रेंजर्स। तो सिंस अभी आप क्या छोटे हो तो घर में अगर कोई डोर बेल बजती है, है ना, तो आप क्या करोगे, डोर आपने नहीं खोलना, आपने एकदम से स्ट्रेंजर से बात नहीं करनी है, तो आप अपने पहले फैमिली मेम्बर्स को डील करने दोगे। Do not play with sharp objects like knives, blades and scissors. Make sure कि आप क्या कोई भी शार्प ऑब्जेक्ट्स, नाइफ हो गया, है ना, चाकू, ब्लेड, सिजर, जो आप यूज़ तो कर लेते हो कोई बार, बट आपने ये इनसे बच के रहना है क्योंकि शार्प है।
Throw the garbage in the trash can. Someone might slip on the peels and fall, right? तो क्या होता है, आपने कूड़ा हमेशा डस्टबिन में डालना है, ठीक है। इससे क्या होगा, कई बार क्या होता है हम चलते चलते ध्यान नहीं होता, अगेन केयरलेस होते हैं, तो हम क्या करते हैं, स्लिप कर जाते हैं उस छिलके पे। तो हमें खुद को भी बचाना है ऐसे और दूसरों को भी एक्सीडेंट से बचाना है। Always keep your books and toys at proper place after using them. तो आपने नेक्स्ट क्या करना है, मेक श्योर कि जब भी आप कोई बुक पढ़ो, कोई स्टोरी बुक पढ़ो, तो उसको अपने जगह पे रखो, है ना। अपने खिलौनों को, अगर आप कोई खिलौने से खेलते हो तो उनको अपनी जगह पे रखो। Do not run on the stairs, right. हमें ऐसे भागना नहीं है। आप स्टेयर्स चढ़ रहे हो, है ना, कोई ऊंची है नीचे का भी ध्यान नहीं दिया तो आप क्या गिर सकते हो। So that why, that is why do not run on stairs. Do not touch electric switches और प्लग्स। घर में इलेक्ट्रिक स्विचेस भी होते हैं, ठीक है, बहुत इसमें इलेक्ट्रिसिटी आ रही होती है, तो इनसे भी हमने क्या दूर रहना है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि सेफ्टी रोड पे कैसे बनाई जा सकती है। हम रोड पे चल रहे हैं तो हम कैसे सेफ हो सकते हैं। So in on roads do not run और play on the road, right. हमें रोड के बीच में क्या खेलना भागना नहीं चाहिए, ठीक है, क्योंकि वो उनकी हमारी जगह नहीं है ना खेलने की। That is not the right place to play, okay. वहाँ पे राइट प्लेस किसका है, कार का, व्हीकल का चलने का। So we should always obey traffic lights, ठीक है। जो भी ट्रैफिक लाइट्स होती हैं कि अभी रेड है सिग्नल तो रुक जाना है, ग्रीन है सिग्नल तो फिर हमने क्या करना है, चलना है। बट मेक श्योर कि आपका सिग्नल ग्रीन होना चाहिए, मतलब जो वॉकिंग वाला होता है, ठीक है। अगर जब गाड़ी का सिग्नल रेड है तो हमने चलना है। और always cross the road using what, zebra crossing, right. Now let's see more safety rules for road. Now let's move to the next page. और क्या करना था हमें, जेब्रा क्रॉसिंग से क्रॉस करना है, okay. Always walk on the footpath और द पेवमेंट। अब देखो आपने लेट्स से क्रॉस भी कर लिया रोड, ठीक है, अब आपने साथ साथ में चलना है रोड के, तो रोड के साथ साथ में आप देखोगे कि हमेशा फुटपाथ होता है या फिर एक पेवमेंट होता है, उनकी क्या टाइल्स भी डिफरेंट होती है रोड से, इजीली आपको नजर आ गई। आपको वो जगह यूज करनी है क्या चलने के लिए, okay. Do not tease stray animals. जो भी क्या साइडों में जैसे डॉग्स होते हैं, कैट्स होती हैं, एनिमल्स जो वहाँ पे होते हैं, we should not tease them, उनको छेड़ना नहीं चाहिए। We must wear our seat belt in a car, this is very important. जब भी हम कार से ट्रैवल करें, ठीक है, अब देखो कार में क्या होता है कि आपके पास सीट बेल्ट होती है, यहाँ पे भी होती है, आगे भी होती है। तो आपने क्या करना है, जब भी आप ट्रैवल कर रहे हो, आप चाहे छोटे डिस्टेंस के लिए कर रहे हो, फिर भी आप मेक श्योर करो कि आपने भी सीट बेल्ट पहनी है और आपके जो साइड में ड्राइव कर रहे हैं उन्होंने भी सीट बेल्ट पहनी है, right.
Okay, if there is no zebra crossing then before crossing the road first look towards the right, then left and finally towards right again. तो लेट्स से आपके पास जेब्रा क्रॉसिंग नहीं है रोड पे, या लेट्स से मिट गई है, ठीक है, आपके पास अब जेब्रा क्रॉसिंग नहीं है, तो आप कैसे क्रॉस करेंगे? पहले आपने राइट देखना है कि कोई गाड़ी नहीं आ रही है, ओके, लेफ्ट देखना है कोई गाड़ी नहीं आ रही है, ओके, फिर से राइट देखो और अब आप चलना स्टार्ट करो, ठीक है। So this is the right way. Okay, now there are some road signs. अब रोड पे चल रहे हैं तो रोड के साइंस भी समझ आने चाहिए, है ना। जैसे अगर आप ये साइन देखो तो इसका क्या मतलब होता है? नो पार्किंग, कि यहाँ पे कोई भी पार्किंग गाड़ी की, साइकिल की, मोटरसाइकिल की अलाउड नहीं है। इस साइन का मतलब होता है स्पीड ब्रेकर अहेड, मतलब आप आगे जाने वाले हो तो स्पीड ब्रेकर आ रहा है, एक अपहिल आ रहा है छोटा सा जिसमें आपने स्पीड कम करनी है। इसका मतलब हुआ कि यहाँ पे आपने कोई भी हॉर्न नहीं बजाना है, ठीक है, आवाज़ें नहीं करनी है ज़्यादा। ऐसे साइन का क्या मतलब होता है? नो राइट टर्न, ठीक है, आगे कोई राइट टर्न आपने नहीं लेना, that is against the rules. तो ऐसे बहुत सारे साइंस हैं जो हमें पता होने चाहिए। Now let's see the safety in bus. अब हम बस में कैसे अपनी सेफ्टी रख सकते हैं। So do not stand on the foot board of the bus. जो बस का किनारा होता है, ठीक है, फुट बोर्ड जो होता है जहाँ से चढ़ रहे हो आप, उतर रहे हो, उधर भी कभी भी खड़े नहीं होना है आपने, ठीक है। Do not get out और इन अ मूविंग बस। जब भी आप चढ़ो, जब भी आप उतरो, क्या मेक श्योर करो बस चल नहीं रही है, ठीक है, खड़ी हुई बस में आपने चढ़ना है और उतरना है, वरना आपने पता नहीं चलेगा, आप गिर सक, गिर जाओगे उससे। Never put your hand और any other body part of a moving bus. ऐसे बच्चों की तरह कि आप चलती हुई बस में कभी हाथ बाहर निकाल रहे हो, मुंह बाहर निकाल रहे हो, वो सारी चीज़ें भी आपने क्या अवॉइड करनी है बिल्कुल, है ना, because for your safety, right. Now let's move to the next page. Wait for the bus at the bus stop in a queue. Okay, तो आपने क्या करना है, बस स्टॉप पे ही वेट करना है, लाइन में वेट करना है अपनी बस का, ऐसे भीड़ भाड़ इस तरीके से। Okay, do not run to catch a bus. Again अभी जैसे हमने बात की थी कि भागते हुए या चलती हुई बस में तो कभी पकड़ना नहीं है, right. Now let's see you how you can maintain safety in school. Okay, तो आप स्कूल में कैसे अपनी सेफ्टी मेंटेन कर सकते हो, क्या कर सकते हो आप? Do not run on stairs in the corridors. Okay, तो आपने कॉरिडोर्स, आपके जो बाहर क्लासेस के बाहर जगह होती है, है ना, आपने क्या करना है, वहाँ पे भागना नहीं है, ठीक है, या फिर जो आपकी सीढ़ियाँ होती हैं उसमें भाग भाग के नहीं चलना है, आराम आराम से जाना है, ठीक है, क्योंकि स्कूल में और बच्चे भी होते हैं, बड़े बच्चे भी होते हैं, ठीक है, इसीलिए आपने अपनी सेफ्टी मेंटेन करनी है। Do not jump on the desk और चेयर्स।
तो ऐसे डेस्क या चेयर पे क्या उछल कूद नहीं मचानी, right. Do not leave the bag और bottle on the floor, others may trip and fall. एक चीज़ और ध्यान क्या रखने की, अपनी बैग को, बॉटल को क्या फ्लोर पे नहीं रखना है। नीचे जो आपके क्लासरूम में होता है, कई बार किसी का लेट्स से पैर से क्या होगा, बॉटल गिर गई या उधर से पानी गिर गया, तो क्या अगेन कोई गिर सकता है, मिसहैप हो सकता है। So now let's see some other safety rules. और कौन से सेफ्टी रूल्स हैं हमारे लिए? We should follow rules of the game in a playground. अगर हम जो भी गेम खेलें, लेट्स से आप रनिंग भी कर रहे हो, है ना, खो खो या कोई भी गेम खेल रहे हो, उसमें अगर आप रूल्स फॉलो करोगे ना तो आप अपनी सेफ्टी मेंटेन कर सकते हो, आप बच सकते हो कोई एक्सीडेंट से। Never jump over a fence और फ्रॉम अ वॉल। तो हमें क्या, जब तक हम बिल्कुल ट्रेंड नहीं है अच्छे से, है ना, अभी तो छोटे हैं, तो हमें क्या कोई भी फेंस है, कोई भी ट्री है, कोई भी क्या वॉल है, उसके ऊपर से ऐसे कूदना नहीं है। Do not fly kites on an open terrace, ठीक है। लेट्स से ये है, आप अपने, आपको काइट उड़ाना तो पसंद है, बट आपने क्या नहीं देखा, आपने देखा कि यहाँ पे तो क्या रेलिंग्स तो है ही नहीं, तो आपको कई बार पता नहीं चलेगा और हो सकता है आपका पैर स्लिप भी हो जाए, है ना। तो अपनी सेफ्टी के लिए आपने क्या ओपन टेरेस पे, जो खुली छत है वहाँ पे काइट्स नहीं उड़ानी। Do not push on the swings, instead wait for your turn. ये कई बार आप लोग करते हैं, हम देखते भी हैं पार्क में कि क्या बच्चे स्विंग्स के लिए एक दूसरे को धक्का मारते हैं कि मुझे लेना है, मुझे लेना है ना। तो ये भी आपने अवॉइड करना है और क्या अपने टर्न का वेट करना है। Wear helmet while riding a bicycle. जब भी आप बाइसिकल साइकिल चलाओ, मेक श्योर आपने अगर हेलमेट पहना हो, राइट, जिससे हमारा एटलीस्ट क्या सर बच जाता है। यूज सेफ्टी ट्यूब्स और फ्लोटर्स वाइल स्विमिंग। तो अगर आप बहुत अच्छे से ट्रेंड नहीं हो स्विमिंग में तो you have to use floaters, ठीक है, इससे आप क्या डूबने से बच सकते हो। नाउ अब इन सब चीज़ों के बावजूद भी अगर आप बाई चांस अगर किसी तरीके से आपको चोट लग जाती है मान लीजिए, तो there is a solution. What is that solution? That is first aid, right. First aid मतलब पहली, एड मतलब हेल्प, ठीक है। तो पहली जो हेल्प दी जाती है चोट लगने के बाद उसको बोलते हैं हम first aid. So first aid means the immediate help given to a person who gets hurt और injured, right. Now let's move to the next page. So when a person is hurt we must not panic, right. अगर किसी को चोट भी लग गई है मान लीजिए, तो हमें एकदम से पैनिक नहीं होना है, ठीक है, बिल्कुल घबरा नहीं जाना है।
क्या करना है हमें? Inform an elder if at home और the teacher if in school. तो अगर हम घर पे हैं तो अपने जो भी वहाँ बड़े हैं, पेरेंट्स हैं या बड़े दीदी हैं, भैया हैं, जो भी हैं आसपास, उनको बताना है। अगर आप स्कूल में हैं तो आपने टीचर्स को बताना है, ठीक है। बट बिल्कुल भी घबराना नहीं है। Always keep a first aid box at home and in classroom. हमेशा फर्स्ट एड आपने रखना है, होम में भी क्लासरूम में भी, चाहे आप सेफ्टी रूल्स फॉलो भी कर रहे हो तभी भी, ठीक है, क्योंकि ये क्या है कि कुछ हो जाए तो बैकअप के लिए। If the injury is serious the injured must be taken to the doctor. अगर क्या इंजरी कुछ ज़्यादा ही सीरियस है तो हम उसको फर्स्ट एड देने के बाद या फिर तुरंत हमें क्या डॉक्टर के पास ले जाना है, okay, depending upon the injury. Now let's see what we have learned in this chapter. Okay, तो हमने देखा an accident can happen anywhere. We must follow safety rules at different places, right? Do not play with sharp objects like knives, blades and scissors. Do not leave the bag or bottom on the floor, okay? And finally, first aid is the immediate medical help given to a person when injured, right? I hope ये chapter आपको समझ आया होगा. So based on your understanding, you have to do the following exercise in your homework.